Hello friends, welcome to our channel. तो अगर आप AIIMS से bsc nursing या paramedical करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखना। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जैसे अभी हमारे फॉर्म फिल हो चुके हैं AIIMS bsc nursing और paramedical दोनों के लिए, तो आपको एटलीस्ट ये चीज़ जो डाउट था कि AIIMS में नर्सिंग गर्ल्स के लिए होती है या नहीं होती, वो क्लियर हो गया होगा कि हमारा जो AIIMS है उसमें सिर्फ गर्ल्स ही फॉर्म फिल कर सकती हैं AIIMS bsc nursing के लिए, बट जॉब दोनों ही कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद paramedical है, paramedical गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कर सकते हैं। आप एक टाइम पे दोनों फॉर्म फिल कर सकते हो, जो लड़कियां हैं वो दोनों फॉर्म फिल कर सकती हैं। उसके बाद काफ़ी डाउट आ रहे थे कि फॉर्म फिलिंग के दौरान हमसे कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया, फॉर्म फिलिंग के, अ, टाइम पे ऐसा कोई ब्लैंक नहीं फिल हुआ कि हमें जो अपना पेपर है वो हिंदी मीडियम में देना है या इंग्लिश मीडियम में देना है। तो देखो ये जो चॉइस है ये आपको एग्ज़ाम टाइम पे अवेलेबल होती है। पेपर दोनों मीडियम में होता है, बट आपको पेपर से पहले ही आपको कंप्यूटर में जो स्क्रीन होती है उसमें आपको फिल करना होता है कि आपको आपका पेपर हिंदी में देना है या इंग्लिश में देना है। Then फिर आप आग-, आगे का जो प्रोसीजर है वो करोगे। ठीक है, तो अभी अगर वो फिल नहीं हो रहा है, वो होता ही नहीं है, तो उसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अभी बहुत सारे बच्चे, अ, ये सर्च कर रहे हैं कि AIIMS में किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे पी वाई क्यू सीरीज़ थी, जो हमने 2011 से 2000 हमारी 22 तक की है, 21 और 22 यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है। जो बाकी हैं उनकी पी डी एफ्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर रही हूँ, तो आप वहाँ से उनको एक्सेस कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ठीक है, उससे आपको एटलीस्ट ये आइडिया लग जाएगा कि आपको किस लेवल के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं और उस चीज़ को करने ही से ही आपकी चीज़ें हो जाएंगी। आपको ऐसे बहुत हाई लेवल का या फिर बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ टाइम आपको ज़्यादा देने की ज़रूरत है। लाइक अगर आप दिन के अगर अभी 8 से 10 घंटे या 12 घंटे नहीं दे रहे हो तो फिर वो कहीं ना कहीं आपकी, अ, लैक करेगा कि आपका सिलेक्शन नहीं हो, क्योंकि आपको मेहनत वो चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि इतने सारे बच्चे हैं, नीट ड्रॉपर्स भी होते हैं या फिर आपका जो ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट ये कर रहे हैं बट ड्रॉप लेके कर रहे हैं, उनकी तैयारी कहीं ना कहीं अच्छी होती है, तो आपको भी उनसे कम्पीट करने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। पेपर आसान आता है बट बहुत सारे बच्चे कम्पीट करते हैं, इस वजह से कंपटीशन हाई हो जाता है। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हमारी जो सीट है वो भी इंक्रीज़ हुई है, क्या उसका कट ऑफ पे कोई असर पड़ेगा? तो देखो यार, कट ऑफ पे बहुत ज़्यादा कोई ऐसा डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि अगर सीट बढ़ी है, अगर मान लो आपकी सीटें बढ़ी भी हैं तो उसके साथ साथ आपके ट्वेल्थ पास आउट बच्चे भी तो इंक्रीज़ हुए हैं। लास्ट ईयर बहुत सारे ड्रॉपर पेपर देते हैं, ठीक है, ट्वेल्थ के ब-, इतने सारे बच्चे पास आउट होते हैं वो पेपर देते हैं। पहले इसके बारे में ना, इस एग्ज़ाम के बारे में बहुत कम बच्चे जानते थे, बट अभी बहुत सारे, अ, लोग इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं कि अच्छा कोर्स है, यहाँ से करने से हमें बेनिफिट होगा, तो यहाँ पे और ज़्यादा बच्चे यहाँ पे आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आपका कोई अफेक्ट नहीं करेगा कि अगर आपकी 100 सीटें बढ़ भी रही हैं तो, तो कट ऑफ का उसके ऊपर कोई असर नहीं होगा। कट ऑफ हर साल बढ़ती है और इस साल भी बढ़ेगी। कि जैसे अगर आपका ऑल इंडिया रैंक 500 पे सिलेक्शन हुआ है लास्ट टाइम, तो हो सकता है कि वो 400 तक चली जाए, वो 600 नहीं जाएगा।
O B C E W S जो भी जितनी भी कैटेगरी के बच्चे हैं, अपनी कट ऑफ़ के, अपनी कैटेगरी के बेसिस पे मत करो, क्योंकि अभी आप में जितना पोटेंशियल आप उतना दो। S C S T category O B C category के जो बच्चे हैं, ये सोच के मत पढ़ो कि हमारा कम नंबर पे हो जाएगा। अपना हंड्रेड परसेंट दो, आप जनरल के जितने मार्क्स लेके आओ ताकि आपको बेटर कॉलेज मिले। और अगर बाय चांस आपकी कट ऑफ़ हाई जा रही है तो आपकी सिलेक्शन के ऊपर कोई असर ना पड़े उसका, ठीक है। अभी बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि ओबीसी का कोई बहुत ज़्यादा ऐसे रिलैक्सेशन रहता है, तो ओबीसी और जनरल दोनों ऑलमोस्ट सेम ही रैंक पे आपको मिल जाते हैं कॉलेज, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, बस सौ रैंक, सौ डेढ़ सौ रैंक का फ़र्क होता है। लेकिन एस सी एस टी में वहीं बहुत डिफरेंस आ जाता है, वो थाउजेंड टू थाउजेंड तक भी चली जाती है, टू थाउजेंड तक तो बहुत आराम से रहती है। ई डब्ल्यू एस का वहीं पंद्रह सौ तक रहती है। बट अगेन मैं ये बोलूँगी कि आप लोग इसको लेकर के मत चलो। देखो कहीं ना कहीं आप अगर अभी से बेटर परफॉर्म करना स्टार्ट करोगे तो दो महीने में बहुत अच्छा कर लोगे, अगर ज़ीरो लेवल पे भी हो तो भी बहुत अच्छा कर लोगे, क्योंकि देखो यार एम्स से अगर आप पढ़ाई करोगे तो आपका कहीं ना कहीं एक पीछे का बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग होगा। आगे जब आप एमएससी करोगे, जॉब करोगे, तो आपको कहीं ना कहीं प्रैक्टिस में बेटर माना जाएगा, ठीक है, आप कहीं से भी करो वो। तो इसलिए AIIMS से अगर bsc nursing कर रहे हो तो उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, या paramedical. तो डेफिनेटली दो महीने हैं, ज़ीरो लेवल पे हो तो आराम से कर सकते हो। 2011 से 2022 तक के आपको पी वाई क्यू हम प्रोवाइड कर रहे हैं। अब बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि पी वाई क्यू कहाँ से आप ला रहे हो, क्योंकि जो पेपर होता है वो तो सी बी टी होता है। तो देखो जो हमारे लास्ट ईयर स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पेपर दिया है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि हमारा AIIMS एम बी बी एस का आपका पेपर अवेलेबल होता है, मेमोरी बेस्ड सेम आपका ये है। लेकिन जब आप गूगल पे इसको सर्च करोगे कि आपको जो है पर्टिकुलर AIIMS bsc nursing के पी वाई क्यू चाहिए, तो वहाँ पे जब आप क्लिक करोगे आपको हेडिंग मिल भी जाएगी, बट जब आप उसको ओपन करोगे तो वो AIIMS एम बी बी एस के ही पी वाई क्यू होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ आपको नर्सिंग के अवेलेबल होते हैं, तो उसका बेनिफिट लो। तो डेफिनेटली मैं वो चीज़ें आपको प्रोवाइड कर दूँगी टेलीग्राम पे। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको टीचमिंट ऐप जहाँ पे हमारी सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे आपको फ्री टेस्ट अवेलेबल हो रहे हैं पर वीक, तो प्लीज़ वो भी आप दीजिए, वो आपके लिए और ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे।